हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, आप सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिनका यहाँ पे पीएफएमएस पे स्टेटस जो है, यानी कि जो वैलिडेशन स्टेटस है यहाँ पे रिजेक्ट शो कर रहा था। तो मैंने प्रीवियस वीडियो में आप लोग को बताया था कि आप लोग को उसको लेकर परेशान होने की आवश्यकता नहीं, आने वाले समय में आप सभी छात्रों के स्टेटस को यहाँ पे वैलिड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड, होपफुली वैसा हुआ। बहुत सारे छात्र जो है जिनका रिजेक्ट शो कर रहा था उन सभी छात्रों का स्टेटस जो है यहाँ पे वैलिड शो कर रहा है। जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका फॉर्म वेरीफाई है या फिर जिनका पीएफएमएस पे स्टेटस जो है यहाँ पे वैलिड शो कर रहा है, उन सभी छात्रों का पैसा जो है कब तक आने वाला है इसके बारे में आपको बताने वाले हैं। और यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट जो है कंफ्यूजन में है, तो यहाँ पे आपको जो भी यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेकर कंफ्यूजन है, डाउट है, इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको मिल जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे होम स्क्रीन पे आप लोग जो है देख पा रहे होंगे मेरे पास पीएफएमएस का एक स्टेटस है। यहाँ पे आप लोग जो है अमाउंट देख पा रहे होंगे कि तेईस हजार आठ सौ रुपए का है। यहाँ पे रिक्वेस्टेड डेट आप लोग देख पा रहे होंगे बाईस जून दो हज़ार चौबीस का है और इनका जो है वैलिडेशन स्टेटस जो है रिजेक्ट कर दिया गया था, यानी कि बाईस जून को ही इनका रिक्वेस्ट डेट भी बाईस जून था और उनका वैलिडेशन स्टेटस जो है रिजेक्ट किया गया था बाईस जून दो हज़ार चौबीस को, ठीक है ना। तो ये जो है यहाँ पे पहले स्टेटस इनका ऐसे शो करा था और मैंने प्रीवियस वीडियो में फ्रेंड आपको बताया था कि जिनको भी यहाँ पे मतलब जिनका भी वैलिडेशन स्टेटस गवर्नमेंट के द्वारा, समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट किया गया है, उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। आने वाले दो से लेकर तीन दिनों के अंदर अंदर उन सभी छात्रों का जो वैलिडेशन स्टेटस है वेरीफाई करके वैलिड कर दिया जाएगा और उन सभी छात्रों की स्कॉलरशिप जो है इस वीक आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे पहले इनका स्टेटस ऐसे शो करा था और मैं आपको जो है थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे इनका जो अमाउंट है यहाँ पे तेईस हजार आठ सौ रुपए का है और इनका जो है रिक्वेस्टेड डेट आप लोग देख पा रहे होंगे चौबीस जून दो हजार चौबीस का है और इनका जो वैलिडेशन स्टेटस है पहले यहाँ पे रिजेक्ट शो कर रहा था और 24 जून 2024 को इनका जो वैलिडेशन स्टेटस है यहाँ पे वैलिडेटेड शो कर रहा है, ठीक है ना। और यहाँ पे फंड स्टेटस में आप लोग देख पा रहे होंगे कि अंडर प्रोसेसिंग विथ एजेंसी, यानी कि 24 जून 2024 को इनका जो फंड स्टेटस है अंडर प्रोसेसिंग विथ एजेंसी वाला रीजन शो कर रहा है। ये वाला रीजन तब तक शो करेगा जब तक आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफर नहीं हो जाता, ठीक है ना। तो फ्रेंड यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट थे, और यहाँ पे मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन दूं, जिनका भी यहाँ पे पीएफएमएस पे अमाउंट शो कर रहा है वो ओनली एससी और एसटी छा मतलब एससी और एसटी कैंडिडेट है, ठीक है ना। एससी एसटी में चाहे आप लोग फ्रेश होंगे चाहे रिन्यूअल होंगे, किसी भी कोर्स में आप लोग अपना एडमिशन कराए होंगे, अगर आप लोग के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया होगा तो यहाँ पे 99.9 मतलब परसेंट कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनका अमाउंट जो है पीएफएमएस पे शो कर रहा होगा, ठीक है ना। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा फॉर्म जो है वेरीफाइड कर दिया गया है बट हमारा पैसा जो है अभी शो नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो आपको जो है अपना करेंट स्टेटस नहीं चेक करना। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जो अपना करेंट स्टेटस चेक कर रहे होंगे, आपको करेंट स्टेटस चेक नहीं करना। करेंट स्टेटस में आपको जो है आपका अमाउंट शो नहीं करेगा, आपको जो है यहाँ पे पी एफ एम एस, ठीक है ना, पी एफ एम एस वाले साइट पे आना है। मैंने इसके पहले एक वीडियो यहाँ पे अपलोड करके बना दिया, ठीक है ना, तो आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं कैसे आप लोग जो है अपना अमाउंट चेक कर पाएंगे। तो जितने भी कैंडिडेट होंगे आपको जो है अपना पी एफ एम एस पे अमाउंट चेक करना है। अमाउंट में यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट होंगे, जितने मतलब जिनका फॉर्म समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया होगा, उन सभी छात्रों का पैसा जो है सक्सेसफुली मतलब यहाँ पे पी एफ एम एस पे शो होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है ना। अब सवाल ये उठता है कि जिनका पैसा पी एफ एम एस पे शो हो रहा है उन सभी छात्रों का पैसा कब तक आएगा, ठीक है ना। तो जिनका भी पैसा मतलब यहाँ पे पी एफ एम एस पे शो कर रहा है और जिनका यहाँ पे वैलिडेशन स्टेटस वैलिडेटेड शो कर रहा है, उन सभी छात्रों का पैसा जो है इस वीक, ठीक है ना, यानी कि 28 जून तक या तो उससे पहले पहले कभी भी आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में आ सकता है। हो सकता है कि आप लोग का पैसा जो है आज ही आपके अकाउंट में आ जाए, हो सकता है कल आए। मतलब इस वीक जितने भी कैंडिडेट है जिनका अमाउंट जो है पी एफ एम एस पे शो कर रहा है, इस वीक उन सभी छात्रों का पैसा उनके अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है ना। अब बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा तो पैसा पी एफ एम एस पे शो कर रहा है बट बहुत ही कम शो कर रहा है, ठीक है ना। तो जितने भी कैंडिडेट होंगे जिनका पैसा मतलब पी एफ एम एस पे बहुत कम शो कर रहा, कर रहा होगा, उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। जो अमाउंट आपका पी एफ एम एस पे शो कर रहा है ये आपका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, ठीक है ना। तो जि, मतलब जिनका पहली बार पैसा पी एफ एम एस पे शो करता है उनका जो है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट होता है, और फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आने के बाद आप लोग का जो है दोबारा यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट आता है, ठीक है ना। जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट की राशि होती है सेकंड इंस्टॉलमेंट की तुलना में कम होती है, मतलब ये जो पैसा रहता है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ये कम रहता है, ठीक है ना। और जो सेकंड इंस्टॉलमेंट रहता है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट की तुलना में यहाँ पे ज्यादा रहता है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जब आपका पैसा जो है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा उसके बाद आप लोग का पैसा जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट आप लोग के अकाउंट में आएगा, ठीक है ना। जो यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट की राशि आती है वो ओनली एस सी और एस टी वाले छात्रों का ही आते हैं, मतलब आता है। बाकी फ्रेंड अगर आप लोग ओबीसी जनरल माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, आप लोग का अगर एक भी रुपए आप लोग के अकाउंट में आया होगा तो दोबारा आप लोग का पैसा जो है आप लोग के अकाउंट में नहीं आएगा, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारा जो पैसा है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट की जो राशि है ये मई में ही आ गई थी, ठीक है ना। कुछ लोग कह रहे हैं कि सर हमारा जो पैसा है यहाँ पे 12 जून को फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आया था बट अभी तक जो है हमारा सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं आया, ठीक है। तो जितने भी कैंडिडेट होंगे, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ए टू जेड सभी कैंडिडेट का। अगर फ्रेंड आप लोग जो है एस सी और एस टी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, आप किसी भी कोर्स में अपना एडमिशन कराए होंगे, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यू होंगे, ठीक है ना। अगर आप लोग का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट चाहे मई में आया होगा चाहे जून में आया, कभी भी आप लोग का अगर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ चुका होगा तो इस वीक यानी कि जून लास्ट जाते जाते सेकंड इंस्टॉलमेंट की राशि आप लोग की आ जाएगी, ठीक है ना। अगर फ्रेंड अगर आपका अभी प्रेजेंट टाइम में फर्स्ट इंस्टॉलमेंट की राशि जो है यानी कि पहली बार आप लोग का पैसा जो है पी एफ एम पे शो कर रहा है तो आप लोग का पैसा भी मतलब फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आने के वन वीक के अंदर अंदर सेकंड इंस्टॉलमेंट की राशि भी जो है आप लोग के अकाउंट में आ जाएगी। अगर फ्रेंड वन लाइन में बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट प्लस सेकंड इंस्टॉलमेंट की जो राशि है, ठीक है ना, इस वीक सभी छात्रों का उनके अकाउंट में आ जाएगा, ओके।
अगर फ्रेंड आपका जो है यहाँ पे अमाउंट जो है शो कर रहा है और यहाँ पे वैलिडेशन स्टेटस जो है यहाँ वैलिड शो कर रहा है तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर यहाँ पे अमाउंट शो कर रहा है, वैलिडेशन स्टेटस जो है यहाँ पे वैलिड शो कर रहा है, तो 100% आप लोग का पैसा जो है आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा। आप लोग को उसको लेके बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने आपको जो है first instalment plus second instalment के बारे में बता दिया है और आप लोग का कब कब पैसा जो है आपके अकाउंट में आने की संभावना है उसके बारे में भी मैंने आप लोग को बता दिया, ठीक है ना। ये तो बात रही कंप्लीट एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए। अब यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो ओबीसी जनरल माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, उनके द्वारा बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि सर आप जो है कंटिन्यूअस वीडियो बनाते हैं, आप हमेशा बताते हैं कि क्या करना है, कैसे करना है, किन की स्कॉलरशिप आ रही है, बट हमारे बारे में आप कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन नहीं देते, ठीक है ना। तो यहाँ पे ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों के बारे में यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन मैं दे देता हूँ। अगर फ्रेंड आप लोग जो है यहाँ पे ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर फ्रेंड आप लोग जो है यहाँ पे जनरल कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। अब इनके लिए क्या कहा गया था, इनके लिए बताया गया था कि चुनाव जब यहाँ पे होने वाला था या फिर चुनाव जब चल रहा था तो गवर्नमेंट के द्वारा, समाज कल्याण विभाग के द्वारा ये कहा गया था कि जितने भी ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट हैं, चाहे तो उनका ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका था या फिर उनके करंट स्टेटस में पेंडिंग, सस्पेक्ट या फिर ब्लॉक शो करा था, तो ये बोला गया था कि मतलब जितने भी बच्चे कुछ कैंडिडेट हैं उन सभी छात्रों के स्टेटस पे जो निर्णय होने वाला है आचार संहिता यानी कि चुनाव खत्म होने के बाद लिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे चुनाव भी खत्म हो चुका है, रिजल्ट भी यहाँ पे डिक्लेयर हो चुका है, आचार संहिता भी यहाँ पे खत्म हो चुका है, बट अभी भी समाज कल्याण विभाग के द्वारा कुछ भी news notice OBC general minority वाले छात्रों के लिए नहीं लाया गया, ठीक है ना। यहाँ पे बताया गया था कि एक बार और यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा बैठक आयोजित की जाएगी और अभी तक यहाँ पे बैठक आयोजित नहीं की गई, ठीक है ना। और यहाँ पे जून एंड होने वाले हैं और आने वाला समय जुलाई है, ठीक है ना। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूं, अगर जुलाई में जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए कुछ नहीं किया गया तो आने वाले अगस्त में किसी भी छात्रों का पैसा जो है नहीं आने वाला, ठीक है ना। जुलाई में संभावना बनता है। आप पूछेंगे सर कितने परसेंटेज का चांस बनता है कि ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों का जो पैसा है जुलाई में आए, तो मैं यहाँ पे कहूंगा ओनली बीस परसेंटेज का चांस बनता है कि आप लोग का पैसा आए, ठीक है ना। बीस परसेंटेज का चांस का मतलब ये होता है कि नौ के बराबर आप लोग मान के चलिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए समाज कल्याण विभाग आप किसी भी कैंडिडेट को, मतलब उनका जो रवैया है वो लोग जो चाहते हैं कि आप किसी भी कैंडिडेट को जो है पैसा ना मिले। अब बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका है, ठीक है ना। अब ट्रांजेक्शन फेल्ड होने के बाद बोला गया था कि पैसा जो है माइनॉरिटी वाले छात्रों का दिया जाएगा, बट अभी तक उनका भी पैसा जो है नहीं दिया गया, ठीक है ना। तो फ्रेंड जितने भी ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट है अभी उनके लिए कुछ भी यहाँ पे न्यूज नोटिस नहीं है, कुछ भी यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा नहीं बताया गया है। जो भी यहाँ पे उनके द्वारा नोटिस न्यूज आएगा तो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आप लोग ओबीसी जनरल माइनॉरिटी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके करंट स्टेटस में सस्पेक्ट है, पेंडिंग है या फिर ब्लॉक शो कर रहा है, ट्रांजेक्शन फेल्ड हो चुका है, तो अभी आप लोग के लिए कोई राहत भरी उम्मीद नहीं है। जब तक यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा, समाज कल्याण विभाग के द्वारा कोई ठोस कदम नहीं उठाया जाता तब तक आप लोग का जो पैसा नहीं आने वाला, ठीक है ना। जो भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आएगा आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। तो फ्रेंड I think video आपको हेल्पफुल लगी होगी, जानकारी आपको अच्छी लगेगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.